हाय फ्रेंड्स, मैं अनुराग सिंह स्वागत करता हूं आप सबों का अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं हर्बल ट्रीटमेंट ऑफ acidity के ऊपर, यानी कि acidity के का जो ट्रीटमेंट है वो हर्बल प्रोडक्ट से कैसे किया जाए। पिछले कई वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था अलग अलग सॉल्ट के ऊपर जो कि हर acidity के ट्रीटमेंट में यूज होते हैं, और वो सारे सॉल्ट क्या थे, केमिकल सिंथेसाइज फॉर्म में थे। और हम सभी जानते हैं कि केमिकल सिंथेसाइज जो ड्रग्स होते हैं, जो सॉल्ट होते हैं, उनके क्या होते हैं, साइड इफ़ेक्ट बहुत सारे होते हैं। और ये जो हर्बल प्रोडक्ट है इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत ही नेग्लिजिबल होते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ Bevacid syrup के ऊपर, जो कि एक हर्बल प्रोडक्ट है और इसका काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट देखा गया और पेशेंट काफ़ी ज़्यादा इसे चाहते हैं, इस ड्रग को काफ़ी ज़्यादा लेते हैं और ये प्रिस्क्राइब भी किया गया है। Bevacid syrup जो कि एक herbal treatment of hyper acidity, मतलब जो पेशेंट acidity से काफ़ी लंबे समय से जूझ रहा है, जिनके स्टोमक में एसिड का सेक्रेशन काफ़ी ज़्यादा होता है, तो वैसे पेशेंट के लिए ये सिरप बना है और इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा इफेक्ट देखा गया है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं इसके फार्माकोलॉजी के ऊपर, यानी कि ये ड्रग कैसे एक्ट करती है, इसके डोसेज फॉर्म के ऊपर, किस फॉर्म में ये अवेलेबल है, इसके यूज और इसके इंग्रेडिएंट्स, यानी किन किन हर्बल इंग्रेडिएंट्स से मिलकर ये Bevacid syrup बना हुआ है। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर ले, ताकि इसी तरह नए नए ड्रग्स का वीडियो आप तक पहुंच सके। फ्रेंड्स, इस टाइप की वीडियो बनाने का मेरा एक ही मकसद है, आप सबों को ड्रग्स अलग अलग सॉल्ट्स के बारे में बताना। और आपसे यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप कोई सा भी ड्रग्स लें तो एक बार फिजिशियन से ज़रूर संपर्क कर लें, ठीक ना। और फ्रेंड्स, इस चैनल पे मैं अभी नया हूँ और उम्मीद करता हूँ आप सबों को कि ये वीडियो अच्छी लगेगी, तो please guys support me. Start करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। उससे पहले जान लेते हैं ये Bevacid जो सिरप है वो एक एंटा एसिड है, ठीक ना, जो कि क्या करती है, हमारे स्टोमक में जो एसिड का सिक्रेशन है उसको न्यूट्रलाइज करके पेशेंट को राहत देती है। और ये सिरप के फॉर्म में अवेलेबल है। और जानते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स को, तो इसका जो पहला इंग्रेडिएंट्स है वो है ट्राइकोसेंथेरा डायोका, ठीक ना। डायोका यूज एज टॉनिक, ये टॉनिक की तरह इसका यूज किया जाता है एंड सब एक्यूट केसेस में इसको लिया जाता है। जब इनलार्जमेंट ऑफ लीवर या स्प्लीन का जब साइज बढ़ जाता है तो उसके ट्रीटमेंट में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। Leaves are use in oedema and alopecia. इसके जो ये जो है ट्राइकोसेंथेरा डायोका, इसका लिप्स का यूज किया जाता है, इसकी पत्ती का यूज किया जाता है इडिमा में, जब स्वेलिंग और घाव हो गया हो एक्सेस acidity के वजह से। It also use as antipyretic, ठीक है ना, एंटीपायरेटिक की तरह भी यूज होता है, डायूरेटिक की तरह भी यूज होता है, लेक्जेटिव की तरह भी यूज होता है और कार्डियोटॉनिक की तरह भी ये यूज होता है। इसी तरह जो इसका नेक्स्ट सॉल्ट है वो है पेंटोकार्पस सोटालिनस, ठीक है ना। तो ये जो ड्रग है वो एक हॉटवुड है, ठीक, और रेड कलर का होता है ये। इसका यूज किया जाता है एस्ट्रिजेंट और टॉनिक की तरह, जो कि कूलिंग और एनाल्जेसिक इफेक्ट प्रोड्यूस करती है। इसी तरह जो नेक्स्ट है वो है जिंजीबर ओफिसिनेट। इसका जो यूज है काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है ये भी हर्ब, और treatment of nausea, heartburn, diarrhoea and loss of appetite, infection, cough और ब्रोंकाइटिस के में इस हर्ब का यूज होता है। इसी तरह जो नेक्स्ट है वो है पाइपर निग्रूम। ये भी सॉल्ट जो है वो Antiinflammatory property होती है इस सॉल्ट में, और क्रोनिक इन्फ्लामेशन से ये क्या करता है उसको रिड्यूस कर देता है, जो कि लंबे समय से इन्फ्लामेशन चल रहा हो उसे ये रिड्यूस कर देता है। और इसका काफ़ी ज़्यादा यूज भी है, जैसे कि अर्थराइटिस में, हार्ट डिजीज़ में और डायबिटीज़ में भी ये यूज होती है पाइपर निग्रूम। इसी तरह जो इसका नेक्स्ट सॉल्ट है वो है स्वाटिया चिराता, ठीक है ना। इसका जो यूज है लिवर डिसऑर्डर, स्टोमक डिसऑर्डर और dyspepsia and diarrhoea, intestinal worm में भी इसका काफ़ी ज़्यादा यूज होता है। इसी तरह जो नेक्स्ट सॉल्ट है वो है साइपेरस रोटांडस, और इसका जो यूज है वो है एक मेडिसिनल ट्रेडिशनल हर्ब है, मतलब ये काफ़ी लंबे समय से यूज होता जा रहा है ट्रेडिशनल टाइम से ही, और इसके बहुत सारे क्लिनिकल यूज है, जैसे डायरिया में, डायबिटीज़ में, इन्फ्लामेशन में, मलेरिया में और स्टोमक बॉल डिसऑर्डर में इसका यूज होता है। इसी तरह जो इस आप नेक्स्ट सॉल्ट है, नेक्स्ट हर्ब है वो है बाइनसपोरा कॉर्डिफोलिया, ठीक ना, टाइनस सॉरी Tinospora cordifolia next salt है, जिसका यूज होता है फीवर में, जॉन्डिस में, क्रोनिक डायरिया, कैंसर वगैरह में इसका यूज होता है। और ये भी ट्रेडिशनल हर्ब ही है और काफ़ी लंबे समय से यूज हो, हो रहा है ये आयुर्वेदिक में। इसी तरह से जो नेक्स्ट सॉल्ट है वो है ग्लाइसराइजेट ग्लेबर। इसका यूज होता है इन्फ्लामेशन में, एंटी टिश्यू प्रॉपर्टी इस हर्ब में पाई जाती है, और ये एंटी माइक्रोबियल भी, antioxidant भी है, मतलब ये सेल को बिल्डअप कर देती है, बिल्डअप करने का काम करती है। इसी तरह जो इसका नेक्स्ट हर्ब है वो है सीजिगियम एरामेटिकम। सीजिगियम एरामेटिकम इसका नेक्स्ट हर्ब है और इसका जो यूज है वो है वोमिटिंग में, ठीक ना, nausea, liver, bowel and stomach disorder जो होती है उसमें ये काफ़ी ज़्यादा यूज होती है और ये हमारे नर्व को भी स्टिमुलेंट करने का काम करती है, ये प्रॉपर्टी है इस हर्ब का। इसी तरह जो नेक्स्ट हर्ब है वो है ओपरकुलिना तुरपेथम, ठीक ना। इसका जो यूज है वो है, ये एक परगेटिव है, इंडियन, इंडिया में यूज हो रहा है लंबे समय से, परगेटिव की तरह यूज हो रहा है एज ड्रग, ठीक ना। और आयुर्वेदिक हर्ब है ये, ट्रीटमेंट ऑफ कफा पित्ता एंड, मतलब हमारे स्टोमक में जो आयुर्वेदिक का जो मेन तीन थे वाता पित्ता कफा, तो इसका यूज होता है ट्रीटमेंट ऑफ कफा एंड पित्ता में। इसी तरह जो नेक्स्ट है वो है अगतोदा वासिका, अक्टोडा वासिका। इसका जो यूज हो रहा है वो है एंटी अल्सर प्रॉपर्टी इसमें पाया जाता है, इसलिए इसे वेवासीड में यूज किया गया है। It's play an pivotal role in reducing ulcer, ulcer को ये रिड्यूस करने में and store various parts of the body, इसी प्रॉपर्टी के कारण इसका वेवासीड में यूज किया गया है। इस तरह जो नेक्स्ट हर्ब है वो है फ्यूमेरिया इडिका। ये एक लीवर कॉम्प्लीमेंट है जो कि वोमिटिंग से लीवर कॉम्प्लीमेंट की तरह यूज होती है, वोमिटिंग में भी इसका यूज है इस हर्ब का। कॉन्स्टिपेशन, डिस्पेसिया, ब्लड प्यूरिफिकेशन में यूज है इसका, बहुत सारा यूज है। इस तरह जो नेक्स्ट ड्रग है वो है एम्बिलिया रिप्स। एम्बिलिया रिप्स का यूज होता है ड्राई फ्रूट की तरह और ये फीवर में इसका यूज होता है। चेस्ट एंड स्किन डिजीज में भी इसका काफ़ी ज़्यादा यूज है। Paste is applied on skin infection में यूज है इसका, ठीक ना। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्त लोग के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching my video, thank you. और फिर से मैं यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि कोई सा भी ड्रग्स लेने से पहले आप एक बार फिजिशियन से ज़रूर संपर्क कर लें। और ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि आप लोगों को ड्रग्स के बारे में बताना। Thank you.